देश के मुख्य चुनाओ आयुक्त राजीव कुमार के हेलिकॉप्टर ने पिथोरागड जिले के मुंसियारी तहसिल के रालम में खराब मौसम के कारण इमेर्जेंसी लेंडिंग की मुख्य चुनाओ आयुक्त के साथ उनके पियसो और प्रदेश के अपर मुख्य निर्वाचन अदिकारी विजे कुमार जोगदंडी मौजूद है हेलिकॉप्टर के इमेर्जेंसी लेंडिंग की सूचना मिलने के बाद जिला मुख्याले इस्थित आपदा कंट्रोल रूम को एक्टिवेट कर दिया गया है पिथोरागड के जिलादिकारी खुद पूरी व्यवस्ताओं का जायजा ले रही है जिलादिकारी विनोध गीरी गोस्वामी ने बताया कि हेलिकॉप्टर में सवार सभी लोग सुरक्षित हैं और सेटेलाइट फोन के माध्यम से उनसे समय समय पर बात हो रही है जिलादिकारी ने बताया कि मौसम खुलने पर हेलिकॉप्टर उडान भरेगा एक हेलिकॉप्टर की लेंडिंग रालम में हुई है रालम हमारा एक रिमोटस विलेज है जो मुंचियारी से आगे पड़ता है और वहाँ पर उस हेली में तीन लोग हैं जिसमें कि हमारे राज्जी के अपर मुख्य चुनाव अधिकारी और जो CEC सर हैं और उनके एक PSO यह भी है इसके लाव है टीम है सभी लोग सेफ हैं और मेरी परस्नली बात हुई है टीन से तीन-चार बार बात हो चुकिए सेटलाइट फोन हैं बागी सारी फेसलेटिज बुगर रहे हैं और मौसम खुलने का वेट कर रहे हैं मौसम खुलेगा उसके बाद फिर फ्लाइ कर सकते हैं वहीं कुमाव मंडल कमिशनर दीपक रावत ने कहा कि मुख्य चुनाव आयुक्त और उनके साथ मौजूद लोगों के रेस्क्यू के लिए तीन टीमों को रालम के लिए रवाना कर दिया गया है पहुंध तक पहुंच जाएंगी जिनके पास रेस्क्यू का और खाने पीने का बाकी समान भी है और अगर मासम खुलने की कोई भी गुंजाईश दिखती है और फिर तो हेलिकॉप्टर के ऑपरेशन से ही मिलम में या वापस मुणशारी में आया जा सकता है तो कुल मिला के हमारे जो दल है ये ओन दो वे हैं और इस खबर पर ताजा अपडेट के लिए चलते हैं अपने पिथोरागर समभादाता राकेश पंत के पास राकेश आपके पास क्या ताजा जानकारी है इस खबर पर जी बिकुल आपको बताओं कि जिस तरीके से आज मुखी चुनाव आई उस राजीव कुमार के हेलिकोप्टर ने रादम ने अमर्जेंसी लेंडी की है उनके साथ प्रदेश के आपर जो हमारे चुनाव अजिकारी है वो भी इसे मिजे कुमार क्योक्टर ने मौसम खराब की वज़े से यह जो हमर्जेंसी लेंडी होई है अलंकि अभी भी वहाँ पर मौसम काथी खराब जो ताजा अपडेट है वो यह है कि मुंट्रिय और रालं के पुरी सेट्र मभी बारिक हो रही है मौसम काथी खराब है तो अभी तक उनका हेलिकोप्टर जो है उडान नहीं भड़ पाए है अलंकि अभी अंधेरा काथी हो गया है और जिला प्रसासन में जो चीन टीमे है आसपास के गाउंगों से वो रहाना की है रालं के लिए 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 तूचना यह है कि जो त पास महुचेगी तो तक तक उनके निरवाचन आयकती जो है और पूरी टीम को वहां पर आलं पर जाना पड़ेगा और उनकी व्यवस्ता के लिए जो तीम है वो ही सारी सामाल के साथ महा गई है ताथी आन्नी व्यवस्ता है भी लगाता पाज पीचा रही है उन्षारी का ज जो आन्य चीज़ में है जिला मुख्याले से जी एक पीडियों के नितरत में रावाना कीज़ी है तो लेकिन जिलाजिकारी का यह के नहीं कि लगातार सैटलाइट सौन के माध्यम से उन्पे बाती हो रही है और वो लोग फिलाल जिते भी लोग हेलिकॉक्टर मौजूर थे जी राकेश आबादी से यह जो खेतर है जहां पर यह इमर्जेंसी लेंडिंग हुई है कितनी दूर है जी विए आपको बताओं कि यह जो लेंडिंग हुई है रालम गाउं में हुई है और रालम गाउं जो है वो माइगरेट गाउं है वहां के लोग जो है वो सठ्जियों में नीचे आचके हैं तो अभी इस प्रिप्र नहीं है तो जो गाउं है कुछ 3 मिटर की दूरी पर वो पर गाउं है जो फिल्सी जहां पर है रहा है लोग में लेकिन और अट्छो से ले और बताמו करने दो किंड़ी से अचका है और वहाँ राजबिता है जब सीमें नहीं पॉस्टी या जब सब्सक्राइब नहीं बता वहाँ चाहिए उस तरह नहीं तेंजू